Hello friends, welcome back to my channel. और आज मैं आपके साथ करने वाली हूँ unboxing. तो मैंने फ्रेंड्स कुछ होम डेकोर का आइटम मंगाया है, तो मैं आपके साथ वो शेयर करना चाहती थी कि कैसा निकला है कैसा नहीं निकला है। और अभी इसका unboxing हम करेंगे। मैंने ऑलरेडी वैसे खोल लिया है, बट आपके साथ मैं शेयर करूँगी कि कैसे कैसे रिसीव हुआ है, because क्योंकि कई बार आइडिया नहीं लगता है कि कैसे रिसीव होगा हमें, कैसे नहीं रिसीव होगा। तो मैं सारी चीज़ें आपको दिखाऊंगी किस तरह से रिसीव होगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नया आया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, पास में बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि उससे आपको मेरी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिल जाएगी और आप वीडियो को सबसे पहले देख पाएंगे। तो अब हम ये स्टार्ट करने वाले हैं। सब ये आपको मैं बाद में दिखाऊंगी, सबसे पहले मैं आपको ये वाला दिखाती हूँ। और हमारे नन्हे महाराज को आप देख ही रहे हैं, बहुत एक्साइटेड हैं सामान देखने के लिए, अपनी जगह लेके बैठ गए हैं। और यहाँ पे आपको मैं ये दिखाने वाली हूँ। अरे वाह, बॉक्स के अंदर बॉक्स रिसीव हुआ है, साथ ही साथ यहाँ पे बहुत सारे पेपर्स लगाए गए हैं जहाँ पे पहले एयर एयर पैकेट्स होते थे, तो वो उसकी जगह अभी ये लगाने लग गए हैं लोग, ताकि चीज़ें डैमेज ना हो। ये हटाना शिवांश, बस। तो ये बॉक्स की क्वालिटी भी अच्छी है क्योंकि मजबूत दिया गया है। और आप जैसे देख सकते हैं ये solimo का ही है। solimo Amazon का इन हाउस ब्रांड है, बहुत अच्छा सामान निकलता है solimo का। और आप जैसे देख सकते हैं पैकिंग भी बहुत ही अच्छी करी गई है। पैकिंग के अंदर फिर से पैकिंग एंड then यहाँ पे इन्होंने थर्माकोल वाली पैकिंग दी गई है। सेफ्टी तो काफ़ी हद तक अच्छे से कर रखी है इन्होंने। और अगर उसके बाद भी आपका डैमेज कुछ निकल रहा है सामान तो रिटर्न हो जाता है ईजिली। अमेज़न की पॉलिसी बहुत अच्छी रहती है क्योंकि अगर आपको कुछ भी डैमेज वाला मिल रहा है तो आप आराम से रिटर्न कर सकते हैं या फिर रिप्लेस कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं ये मेरे पास फोर फोर के पीसेस हैं और इनका साइज़ जो है सेम है। तो क्योंकि मुझे इनका साइज़ नहीं पता था, बट मैं तो ऑब्वियसली इनको स्क्रीन पे ही शो करने वाली थी, बट मेरे को बता दिया गया है कि ये फाइव बाई सेवन का है क्योंकि ये मेरे हस्बैंड ने ऑर्डर करे थे, बट चाहिए मेरे को था क्योंकि मैं काफ़ी टाइम से देख रही थी और मुझे अपने वॉल सेट करनी थी अच्छे से, तो ये हमने मंगाया है। फ़िलहाल ये फाइव बाई सेवन का मैंने आपको बताया साइज़ है इसका। और ये फोर पीस एक जैसे हैं, फोर पीस एक जैसे हैं, बट ये सारे एक जैसे हैं, मतलब एट एट आपको फाइव बाई सेवन का पीस मिलेगा। तो मैं आपको एक खोल के दिखाती हूँ कैसा है। तो फ्रेंड्स ये देखिए कुछ इस तरह का रिसीव हुआ है। इसका साइज़ मैंने आपको बता दिया फाइव बाई सेवन का है और काफ़ी अच्छी फिनिशिंग है, कहीं से भी डैमेज नहीं है, प्रॉपरली अच्छे से है ये। और यहाँ पे इसमें ग्लास नहीं है, इसमें प्लास्टिक का कवर है ये। और इसका जो इसमें कलर्स जो हैं वो तीन कलर हैं I think, एक ब्लैक, एक ब्राउन और एक वाइट है। तो मैंने ब्लैक ऑर्डर किया था तो ब्लैक ही रिसीव हुआ है मेरे को। अगर आप चाहते हैं अपने वॉल के अकॉर्डिंग कोई और सा कलर मंगाना तो आप वो भी मंगा सकते हैं, बट मैंने ब्लैक मंगाया because black colour हर एक वॉल कलर पे चल जाता है, तो मैंने इसलिए कॉमनली ब्लैक मंगाया है।
I think ज़्यादातर लोगों की यही पसंद होती होगी। तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको कौन सा कलर ज़्यादा पसंद आता है। और ये सेम पीसेस हैं एंड इनकी क्वालिटी मुझे बहुत ही अच्छी लग रही है, स्टर्डी है काफ़ी। तो इनको रख देते हैं हम एक साइड में। और अब मैं आपको ये वाले दो पीस और दिखा देती हूँ। तो दो इसमें मुझे बड़े वाले रिसीव हुए हैं। ये देखिए, इसका साइज़ भी बहुत ही अच्छा है और मैं आपको ये स्क्रीन पे बता दूंगी ये साइज़ का क्या है। और क्वालिटी वाइज ओके लग रहे हैं मुझे बहुत ही अच्छे से। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये प्रॉपरली यहाँ पे पिनअप वगैरह किया हुआ है। तो क्योंकि ये जो साइड्स होती है ना ये खुल जाती हैं। और इनफैक्ट मैं आपको एक चीज़ और बताऊंगी, मेरे पास ऑलरेडी एक photoframe मैंने लोकल मार्केट से लिया था, तो उसको मैंने आ, मतलब जब हैंग करते थे और या फिर उसको रखा रखा ना थोड़े टाइम मैंने रखा, मतलब हैंग नहीं किया था, तो उसकी यहाँ से ये जो साइड्स हैं वो अलग हो गई हैं थोड़ी सी। तो इन्होंने यहाँ पे प्रॉपर क्लिपिंग करी है, तो इस मुझे लगता है कि I think ये काफ़ी स्टडी रहेगा और आराम से ही चल पाएगा ज़्यादा दिन तक। तो ओवरऑल बहुत ही अच्छा पीस है, आप देख ही रहे हैं। तो मुझे तो ये बहुत ही पसंद आया है। आपको मैं कहूँगी थम्स अप है, बहुत अच्छा पीस निकला है, कोई भी डैमेज नहीं है। एंड ये दो पीस रिसीव हुए हैं इस तरह के, तो टोटल ये टेन का सेट है। तो फ्रेंड्स ये photoframe के लिए मैं कहूँगी थम्स अप है, बहुत अच्छा निकला है। इसका जो प्राइस है वो नाइन हंड्रेड रुपीज़ में मेरे को रिसीव हुआ है, तो बहुत ही मतलब अच्छा है। टेन पीस आपको मिल रहे हैं, अप्रॉक्स हंड्रेड से भी कम में पड़ रहा है आपको, तो मेरे ख्याल से बहुत ही अच्छा है। और जैसे मैंने आपको बताया था मैंने लोकल मार्केट से लिया था, तो उसमें मुझे विद प्रिंट आउट वो थ्री फिफ्टी रुपीज़ का पड़ा था, और उस हिसाब से तो ये बहुत ही अच्छा है। नेक्स्ट है ये वाला, और ये भी मैंने ओपन कर लिया है। ये है आर्टिफिशियल मनी प्लांट और ट्वेल्व स्ट्रिंग है इनकी, एंड इसकी जो लेंथ है वो है सिक्स फुट, तो सिक्स फुट की है। और ये यहाँ पे कोई कोई डार्क लीफ है, कोई कोई लाइट लीफ है, तो ये काफ़ी सुंदर लग रहा है एंड क्वालिटी ओके है। तो ये मैंने हैंग करने के लिए मंगाई थी और मैं कुछ सोच रही थी कि इसको हैंग करके अच्छे से प्रॉपरली लगाऊं। तो इसकी जो लेंथ है ना वो काफ़ी अच्छी सफिशिएंट है, बट हल्का सा जो इसमें ये है कि इसकी जो लीव्स हैं वो थोड़ी सी झड़ रही हैं, बट वो ऑब्वियस से थोड़ी बहुत झड़ती है क्योंकि जो चिपकाई हुई है कोई कोई तो बहुत ही अच्छे से चिपकी हुई है, किसी किसी पे हल्का सा अच्छे से वो नहीं लगी हुई है फेविकॉल वगैरह, तो ये बाद में आप चिपका सकते हैं। तो मैं इनको बाद में चिपका लूँगी और इसका प्राइस आपको मैं स्क्रीन पे शो कर दूँगी कितना है। तो ये भी मुझे बहुत ही अच्छा आइटम लगा और कलर वाइज एंड जो इसकी सारी स्पेसिफिकेशन है उसके हिसाब से बहुत ही परफेक्ट पीस निकला है। तो इनको या तो आप चाहे तो अपने बालकनी में लगा सकते हैं या फिर अपने रूम में लगा सकते हैं। जैसे कि then next है ये photoframe, ये भी मैंने अमेज़न से मंगाया है और आप देख सकते हैं इसमें मैंने फ़ोटो भी ऐसी टेम्प्रेरी लगा दिया है।
और काफ़ी अफोर्डेबल प्राइस में मिला था ये भी, देख सकते हैं बहुत ही अच्छा है। ये लकड़ी का बना हुआ है और ये देखिए पीछे इसमें एक क्लिप भी दिया गया है। यहाँ पे एक लॉयन बनाया हुआ है, यहाँ पे एक लकड़ी से ऐसी फ्रेम टाइप बनाया हुआ है जो पिंक एंड येलो कलर का है। मैंने एज सच कुछ उसमें कलर नहीं देखा था, मैंने जस्ट ऑर्डर कर दिया था। तो ये आपको असॉर्टेड कलर्स में भी रिसीव हो सकता है, बाकी आप अपनी चॉइस से भी मंगा सकते हैं। तो यहाँ पे इसमें क्लिप ऐसे लगाने के लिए दिया गया है। तो ये देखिए इसमें पीछे मुझे पता नहीं चल रहा है कैसे लगनी है अभी फ़िलहाल। और वैसे मैं तो इसको बेसिकली ऐसे ही हैंग करने के लिए मंगाया है और मतलब क्वालिटी ओके है, सही है। और आप इस तरह का गिफ्ट रिटर्न गिफ्ट में भी दे सकते हैं और या फिर आप गेम्स वगैरह में भी रख सकते हैं बच्चों के। तो इस तरह से मुझे तो ये अच्छा लगा है। इसका प्राइस बहुत ही रीजनेबल प्राइस है, प्राइस आपको स्क्रीन पे शो हो जाएगा। Then ये मैंने solimo की टी लाइट कैंडल मंगाई थी और ये मैंने मंगाई थी दिवाली के आसपास और ये काफ़ी अच्छी निकली है। और ये देखिए आप देख सकते हैं इसमें शायद I think hundred piece receive हुए थे मेरे को। ये देखिए तीन लेयर हैं, इसके नीचे एक और लेयर है और एक लेयर हम I think already ख़त्म कर चुके हैं। तो ये चलते भी बहुत ही अच्छे हैं और ये कम से कम आपके पाँच से छः घंटे तक कैंडल चलती है। तो ये भी मैं होम डेकोर में आपको कुछ अगर मैं कर पाई अच्छा सा इंटरेस्टिंग था वो मैं आपको ज़रूर दिखाऊंगी, क्योंकि मैं कुछ सोच रही हूँ, मेरे दिमाग में कुछ प्लान्स चल रहे हैं और वो कब तक एग्जीक्यूट होते हैं वो पता नहीं। Then next मैंने ये मंगाई थी, ये टी लाइट डेकोरेशन के लिए है। जैसे कि अभी जो मैंने आपको टी लाइट दिखाई थी वो सिंपल ऐसे ही प्लेस हो जाएंगे, बट वो थोड़ी सी रखने के बाद अच्छी नहीं लगती हैं। तो ये मैंने दिवाली पे ही मंगाई थी ये भी। ये देखिए अब मैं आपको खोल के भी दिखा देती हूँ। तो ये मैंने काफ़ी सर्च करके मंगाए थे उस टाइम पे एक्चुअली, क्योंकि आ, पता नहीं होता कैसा निकलेगा कैसा नहीं, बट मैंने फिर भी थोड़ा सा जो रिव्यूज़ वगैरह होते हैं उन पर ट्रस्ट करके मंगा लिया। एंड आप इनकी फिनिशिंग देख सकते हैं, अच्छी है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं जाली अभी तक अप्रॉक्स इसको मतलब आठ नौ महीने से ऊपर ही हो चुका है। और ये देखिए बिल्कुल भी काला नहीं पड़ा है, एज यूजुअल अच्छा निकला है, काफ़ी स्टडी क्वालिटी, तो काफ़ी अच्छी क्वालिटी है इसकी। और आप देख ही रहे हैं बहुत ही अच्छी शाइनिंग भी है। तो ये तीन तीन छः नौ बारह का पीस रिसीव हुए थे, बारह बारह चौबीस का सेट मंगाया था मैंने और काफ़ी सुंदर लग रहे हैं। तो इसके अंदर आप जैसे Tealights वगैरह रख सकते हैं, साइज़ एकदम परफेक्ट है, आप आराम से इसमें प्लेस कर सकते हैं। तो ये बहुत ही सुंदर लगता है, इस तरह से ये आराम से इसके अंदर आ सकता है, निकल सकता है, तो ये बहुत ही सुंदर लगते हैं। Then next मैं आपको दिखाने वाली हूँ, ये मैंने ये आपको पता ही होगा कि मैंने डी मार्ट से ख़रीदा है और ये approx I think fifty rupees की थी ये। और ये बटरफ्लाइज बहुत ही अच्छी हैं, तो इनको भी मैं यूज़ करने वाली हूँ। तो ये सारी चीज़ें आपको मेरी नेक्स्ट मेक ओवर वीडियो वाले में देखने को मिलेंगी कि मैं इनसे कैसे कैसे मेक ओवर कर रही हूँ अपने घर का। तो फ्रेंड्स ये था मेरा छोटू मोटू सा होम डेकोर वीडियो, और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, मेरे चैनल पर नया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, पास में बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि उससे आपको नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिल जाएगी और आप उसको सबसे पहले देख पाएंगे। तो मैं आपको मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो के साथ, तो बाय बाय।